तो बच्छा आज आपका लाइब नंबर है बेटा 23 क्लास 9 तो से एं से इंसे आई आईटी मपन veux कि अगर देखो आप ले लो तो उसमें तुम्हें जाता है इसका तुम्हाल्ट से कर दो सोभ़नेंज जाता है इसका से कर सकते हो कोई भी भूक से कर सकते हो सब में से हो जायागा लेकिन तू पहले सिख जाओ तब बाइक क्लियर हो जा है हो गया चलो है चला जाए फिर शुरू करा जाए चलो तो question number second है बच्चा और शीखेंड का second part है बेटा कि देखो यह question कुछ ऐसे है 95 इंटू 96 कि कह रहा है इसको डारेक्ट गुड़ा किये बिना इसका मान ग्याद कीजिए मतलब सर्बसमीका की सहायता से मान ग्याद करना है कैसे करना है सर्बसमीका की सहायता से मान ग्याद करना है तो बेटा कल मैंने तुम्हें एक सूतर लिखवाया था वह सू और इसको तुम लिख सकते हो बेटा 100-4 क्यों भया लिख सकते हैं कि नहीं पहले मुझे यह बताओ इसमें कोई बुराई तो नहीं है ना इसमें कोई समाजिक समस्या तो नहीं होगी अगर हम ऐसे लिख देंगे तो इनको भया 100 को हम अरे चचा यह 96 है इसको हम लिख दे 100-4 तब क्या हुआ वही तो होगा न इसमें से घटाओगे तो छान भी तो आएगा न तो मतलब तो वही हुआ न अब बतलब वही हुआ न चलो अंकुर राजा हाँ बहुत करीब पहुच गया हो तुम चलो अपड़ाई कर लो अपड़ाई कर लो बाबू चलो तो आप देखो कल मैंने आपको एक सरबसमिका बताया था वह सरबसमिका क्या थी यहां समझो इधर लिख सकता हूं जगा है लिक्स तो सकता हूं लेकिन उधर थोड़ा सा मुझे समेटना पड़ेगा चलो कर देता हूं देखो बच्चा कल मैंने बताया था यक्स प्लस ए और यक्स प्लस बी इक्कल यह आपका एक सूत्र होता है किसी को याद है तो बोले यस कितने ऐसे गदे को याद आधा बताओ जल्दी बताओ यादे तुम्हें अरे गदे तो मैं प्यार से बोल रहा हूं भाई अच्छा स्वारी चलो यह होता है एक्स का स्कॉयर ए प्लस बी यह और एंटू बी यह सूत्र होता है सर्वसमिका होती है एक बार फिर से शुनलो मैंने क्या लिखा है एक्स प्लस ए इन्टू एक्स प्लस बी एक्स का स्कॉयर प्लस ब्रेकट में है ए क्रीकट में है एक्स ब्लस ऐ इन्टू बी तुम लोग ने बताया नहीं आज वीडियो की आवाद नहीं सही थी चुकि बाहर का सोरकुल भी उसमें रिकार्ड हो रहा था अब सही हुआ देखो वाइस में चेंजिंग हुआ ना चलो देखो समझो तो बच्चा क्या करेंगे इसमें हम मान रखेंगे ठीकर रेडी हो यहाँ पर देखो मान लेंगे अब हम क्या मानेंगे यक्स की जगहा पर बिटा 100 और एक ही जगहा पर क्या है देखो माइनस का 5 है याद रखना यहाँ पर जो चिन् लगा है गिंती के पहले वही रहेगा जो गिंती के पहले चिन् लगा है वही रहेगा गोजो 4 सरसराफ खतम हो गई न कि चलो तो A का मान माइनस में 5 आएगा और बच्चा B का मान के आएगा माइनस का 4 याद रखना जो चिन लगा है गिंती के पहले वही इसका मान होगा तो बिटा यहाँ पे सारे मान रख दो इधर यक्स की जगह पे 100 और प्लस की जगह पे प्लस A यहाँ एक ही जगहा पर रखोगे बिटा का माइनस का 5 चा रखोगे अभे भाई कहा पहुँच गए हम लोग इसका मान रखने से तो कोई मतलब भी नहीं इसके फार्म में तो यह दिया आई है रख दो फिर भी तो कोई मतलब नहीं है हमें सीधा सीधा इसका मान रखना है किसका यह इतने का मान रखना है इसी को मान रखके तो निकालना है तो चलो रखते हैं 100 की जगा पे 100 मतलब यक्स की जगा पे 100 और प्लस एकी जगा पे बिटा माइनस का 5 एक ही जगहा पर देखो माइनस का 5 रखू इय। जहाँ पर भी ध्यान देना बी कमान माइनस चार यहां से देखो बहुत ध्यान से समझझो तब समझ में आए गा बेटा coveredखुए बहुत ध्यान से समझझो यह प्लस पहले से है तो यह प्लस रहेगा माइनस का 4 ऐसे और यह कोश्ठाक बंद हो जाएंगे दो कोश्ठक लगेंगे इंटू x का बेलू 100 और फिर प्लस a इंटू b a कमान है माइनस 5 और b कमान है माइनस का 4 इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है उदर कैमरा थोड़ा सा मुझे लगरा करना पड़ेगा क्योंकि कुश्चन जो है वो ओबर जा रहा बाहर निकल रहा है तो रुकजा भई जाएगा कहां तू बाग के ये लो जलो अब इनको हमें हल कर लेना है मुझे कोई उत्तर बताएगा इसका जल्दी से कोई ऐसा खिलाड़ी है जो सबसे पहले बता दे पिकास कुमार बहुत अच्छे पंकजी स्टेटस पंकज बेटा तुम कहां से आगे पहली बताओ गलती से जुड़े हो का खलास को थोड़ा पीछे कर लो देखो हंड्रेड का स्क्वाइर करोगे बच्चा दस हजार आएगा और प्लस ये पांच और चार तुम्हारा क्या हो जाएगा पता है तुम्हें ये माइनस है और ये प्लस है ये ऐसे कुछ है ये कोईश्टा खुलेगा तो ये चार हो कितना हो जाएगा 900 हो जाएगा वह भी माइनस में रहेगा याद रखना और फिर इधर पीछे साइड में प्लस याद रखना ये माइनस और ये माइनस दोनों माइनस पांच भी माइनस में चार भी माइनस में गुड़ा होगा दोनों प्लस हो जाएगा यानि चोर चोर आप चुरा के लाना मुझे बखी लाना तो प्लस ये ट्वन्टी समझ में आया ना सबको देखो अगर कोई समस्य है तो बिल्कुल नहीं से कोच बताना पंकज बहुत अच्छे पंकज राज एंड कार्तिक रावन ये इनका नाम है इतना बड़ा सर्माना नहीं चलो तो बहिया यह आपका हो जाएगा फाइनल में यह 900 प्लस का 20 तो बेटा यह प्लस और यह प्लस जुड़ जाएगा आपका यह 0020-900 फाइनल में इस में से जब हम 900 घटाएंगे तो 910 जीरो आएगा 9120 आएगा की नहीं घटा आके देख लो गलत होगा तो बता देना मैं भी देखूंगा पंकज भाईया सही है आए रजा सुना इधर ही पहेले तुम लोग जो इसको पहले घटा ले रहे हैं वो तरीका सही नहीं है तुम प्लस प्लस जोड़ोगे पहले ठीक है पहले प्लस पलस जोडोगे जटाओगे बाद में स्कृन साथ ले ऑदर वाला मान कभी चाहे स्कृन साथ ले या ना लो में तो यही है जल्दी करो स्कृन साल ले लो तुरंथ मैं मिताओं का कोईस्टिन इसको रफ़ करूंगा टाइम नहीं है डू फास्ट जल्दी करो मैं भी जहां कूं मेरी भी फोटो आनी चाहिए नेतर लोग आज पांच रुपया जो हम दस रुपया का नाज दे रहे हैं तो फोटो खिचवारें लगा के हम तो यह पता नहीं कितना रुपया का दे रहे हैं चलो खिचवारें करो हो गया रिसालत अली रिसालत जी नाम आपका बड़ा कठीन है इसलिए चाहते हैं पड़ा नहीं पाते जाद आच्छी इंगलिज चलो अब मैं यह मिटा रहा हूं इसका थार्ड पार्ट यह बताओ कौन-कौन कर लेगा क्यों भाई इसका थार्ड पार्ट कौन-कौन कर लेगा रूबी दुबेदी तुमारा कमेंट तो बड़ा चऊचक आ रहा है मतलब समझ रही हो चऊचक का मतलब सबसे ज़्यादा आ रहा है चलो ठीक है अगला कुजिश्चन पर आओ इसका थार्ड पार्ट देखो 104 इंटू 96 पेटा इसका अंसर कर लोगे कि नहीं मुझे बताओ देखो डारेक्ट गुड़ा नहीं करना है इसका डारेक्ट मल्टीपल नहीं करना चाचा नहीं गुड़ा कर लो इसे देखो थोड़ा वाइट दिखरा ज्यादा का मुझे लगना थोड़ा चमक ज्यादा है और तुम लोग बता नहीं रहे हो मैं खुद को गोरा दिखाने के चक्कर में पोर्ड को गोरा कर दिया हूं भाई ज्यादा नहीं चलो कितना एगा संजय कुमार यह लेशन है टू पॉइंट फाइप बेटा टू पॉइंट फाइप है क्लास नाइन्थ का एंसी आर्टी बुक है जो मुख एंसी आर्टी होती है अगर बात करें सीधा सीधा सब्दों में तो जो दावलों में लगता हैं कि अरा यह सभी ऑड़ के लिए है यूपी वाटुट व्हार बिहार आंक्यु इंपी बॉड ऐती जारकंट कोई भी वी बॉरडे तुम्हारा पाथे कर्म तुम्हारा वही होता है मुत है तक को इसमार होता है है इन्टू इसको तुम लिख सकते हो 100-4 बोलो सही है इस तो बहुत आसान है चचा इस तो बहुत आसान है हलुआ है एकदम है इसको मैं फालतू लगाया रहता हूं काट का चस्मा कुछी सिंग तुमारा कमेंट तो छप पर फाड के आ रहा है समझ रही हो ना देखो यह एक्स प्लस ए हो गया भाई साहब यह एक्स माइनस ए हो गया और देखो बच्चा ए प्लस भी ए माइनस भी तुम पढ़े ही थे बच्पन में अब जवानी में आ रहे हो धीर धीर बुलाए जा रहे हो यही तो बनेगा यक्स की जगहा पे सो और एकी जगहा पे चार फाइनल में हो गया दस हजार माइनस का सोला नो हजार नो सो चौरासी कितना आया 9984 संकेत कुमार का चचा आरा कुछ समझा मैं हम्पारिवार पर पेवियर श्टेडी में है तो बैटा कलास को लाइक करना ना ना बूलना जल्दी जल्दी से लाइक करो तुरंत देर ना करो फटा फट एक भी सिकेंड का देर नहीं सह जाता आप भई जल्दी लाइक करो तुरंत करो तुरंत चलो रभी संकर बहुत अच्छे बहुत अच्छे रभी संकर जी बेरी गूड बेटा बेरी गूड बेटा बेरी गूड सत्यम भिमल नीरज बच्चा जो पढ़ा रहे हैं उसको तो तुम पढ़ नहीं रहे हो चलो हो गया राजकुमार चवरसिय 2.5 है काठ का चस्मा लगा लो तुम्हें दिखेगा मैं कहीं लिखा था बुझे तो नहीं दिख रहे हैं 2.5 का question number second है ठीक है exercise 2.5 अच्छा एक बात बताओ जितना मैंने पढ़ाया तुम्हारे दिमाग में कुछ घूसा कि अरे मतलब 80% घूसा की नहीं उसका ना वाई में दिखे कमेंट में इतना कमेंट कर रहा है इनके कमेंट के अलमा किसी कपर दिखे तो third question में आजाऊ बच्चा थार्ड question में आजाऊ वरसा सिंग 100% गुसा एकवा कान में डालो निकलने न पाए जैसे कुछ लोग कहते नहीं एक कान में सुना एक कान से निकल गया जैसे बोलने न पाए एकवा कान बंद कही रहो चलो एकवास से सुनो question number third देखो question number third NCRT की जो मुख्य किताब है बिटा अगर उसमें से पढ़ लिये तुम और तुमने clear कर लिया सब यह बता रहा हूं guarantee है हमारी कि कभी तुमारा गलत नहीं होने वाला exam में 100% करके आओगे चाहे English medium हो या Hindi medium हो कोई भी medium से हो इसलिए इमानदारी से पढ़ो और कलास को पूरा देखो रोज मैं 45 मिनट से जादा कलास पढ़ाता हूँ 45 मिनट से बढ़ी उतना देर में अगर लगी भी है तो रोंके रहो जाना नहीं लेकिन चलो कहरा कि उप्यूग तो सर्बसमिकाओं का परियोग करके निमनलिकित का गुड़नखंड कीजिए उप्यूग तो सर्बसमिकाओं का परियोग करके निमनलिकित का गुड़नखंड कीजिए पूइस्चन है 9X का स्कॉयर प्लस 6XY और प्लस Y का स्कॉयर यह आपका क्या है question है तोनु कुछ वहा बच्चा पढ़ लो पढ़ लो राजा पढ़ लो देखो यह बच्चा कुछ अजीव टाइप का है पतलब यह बचवा दिया उसका बाप ढूंड़ना है यह अमेरिका अमेरिका खाल हो गई अमेरिका में तुमें पता है 80% बच्चे भ भिटेन ओ गई जो और भी देश भारत देश में ऐसा अगंड़गी नहीं है कि यहां पे तो कही अस्तर पर जांच होती है ओने के पहले भी होती होने के बात भी तो देखो मैं ऐसा क्यों प्लस वाई का स्क्वाईर एकवल या को फील येयर समुझार वाईसित यैयनि यह वह दिया है पुरा बड़का वाला दिया हमें यह बताना है किया समझ मेरी तुम्हें हमने यह इताना है यह दिया है पूरा बड़ा वाला समझ रहा हो ना तो हमें क्या करना है अब समझना है step by step थोड़ा दिमाग एक बित्ता आगे लगाना है थोड़ा और आगे किसका के समझो देखो यहाँ पर यह स्कॉयर है ना यह 9 एक्स का स्कॉयर है तो बेटा यह बताओ अगर मैं इसको 3 एक्स का स्कॉयर लिख दूँ तो क्या इसमें कोई बुराई है बोलो यह 9 एक्स का स्कॉयर को क्या मैं 3 एक्स का स्कॉयर लिख सकता हूं अगर लिख सकता हूं तो आप लोग इमांदारी से ब तो मैं लिख सकता हूँ तो प्राब्लम किस को है फिर ठीक है मैं लिख दिया अब ये प्लस फर्मूला है ये रियल वाला वर्जीनल वाला ये ये टू यक्स x की जगहा पे बचवा हमारे में क्या है ये चच्चा है इंका real मान जो है 3 x है तो ये हो जागा 3 x और इंट्व y y की जगहापे हमारे में क्या है y ही है त्यान देना ये थोड़ा इस्ट्रा दिमाग लगेगा इसमें समज में थोड़ा कम आएगा थोड़ा एक्ष्ट्रा दिमाग लगेगा कम समझ में आएगा लकी कुमार कुछ समझ में आ रहा है देखो बच्चा अगर समझना है बाबू तो कलास को पूरा देखना अगर बीच में तुम जुड़ गए धोके से और भाग गए छोड़के तो फिर कुछ होने वाला है नहीं कुछ गिलने वाला है नहीं किसलिए है है समझो यह एक्ष का मान हो गया यह यह तो चचा खुद है दिया है वरिजिनल में तो यह 3-x plus y का होली स्क्वाइर यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा या फिर इसे तुम ऐसे भी लिख सकते हो 3x प्लस y और यह 3x माइनस y नहीं प्लस दोनों रहेगा यानि यह भी अंसर हो सकता है यह भी हो सकता है दोनों लिख दोगे तो कोई किसी का माई कलाल गलत नहीं कर सकते ओसे मैं कहा है बोला क्योंकि दोनों सही है ठीक है बच्चा यानि यह भी सही है यह उपरवाला भी इस यह थोड़ा साहुर ज़्यादा जोड़े फार्म में लिख दिया गया ओपन करके यह थोड़ा साटकड में था बस पीता बंजारी समझ में आ रहा है भाई ये बंजारे तो मैंने कहीं सुना था ये कोई मूभी होभी है का बंजारे आजा तेरी बंजारन तुझे पुकारे अलताप साह पूरी देस को ही लाके रख दिया है जलो कि इसरा हो गया पंकज नहीं हो बिटा जो जो नहीं है ना उनको अब अभी मिनेगार अभी बेलकम गिफ्ट मिलेगा पहले कलास को लाइक करो तब जल्दी करो देर ना करो अगला कुशन देखो इमांदारी से देखो देखो मगर प्यार से देखो क्या कहता है सिकंड पार्ट कहरा बेटा यह 4y का स्कॉयर देखो यहां पर सिर्फ उत्तर नहीं लाना है चाचा अगर सिर्फ उत्तर लाना है तो इनके कई तरीकें तुम लगा सकते हो लेकिन तुम्हारा तरीका गलत हो जाएगा परिक्षा के लिए यह बात अपने दिमाग में रख लो तो यहाँ पर तुम्हें जो क्लास नाइन्थ में NCRT में मेथेड है उसी मेथेड से बनाना है समझ रहो ना भाईया यानि जैसे आलू का समोसा बनाना है तो उसको समोसा वाली बिधी से ही बनाना है यानि उबालना है छीलना है खोड़ फाड़ के गुंच गांच के मसाला हर्दी मिर्चा गोबर माटी मिलाएके बना रेगा है ऐसा नहीं कि तुम कच्चला एक खाई जाओ तो समोसा है नहीं तरीका वही लगाना है पेट दूइनों से बर जाएगा उससे बर जाएगा उससे भी पेट भर नहीं राख खाली हो रहा है चिला चिला के अर्ष कुमार आर्मी लवर पढ़ लो बाबू पढ़ लो कि रोसनक का दिक्कत होई गए तहां तो आत निकाल दाना को आख बहर है इसके देखो यह एक्स का स्कॉयर और यह टू देखो यहां माइनस है माइनस वाला भी तो सूत्र होता है यह माइनस दो यक्स वाई और प्लस वाई का स्कॉयर यह सूत्र होता है एक्स माइनस वाई का ओल स्कॉयर बोलो यह होता है कि नहीं अरे भाई जहां a square minus 2ab plus b square होता था यहाँ पर yक्स और y है बस a, b की जगाँ पर yक्स y है बाकि तो सब ओई है ना सब ओई है ना तो यह दिया है तो यह बताओ हम 2 y का square अगर कर दें किसको यह 4 y square को तो क्या इसमें किसी को कोई अपत्ती कोई परिसानी नहीं ना इसको करने में किसी को कोई समस्या नहीं ठीक है तो बिटा हम क्या करेंगे 4 y square को 2 y का square कर देंगे अब तुम ध्यान दो ध्यान दो उपर बढ़ो इसके बाद क्या करेंगे देखो समझो, यह दो तो ऐसे ही रहेगा सूत्र में है, इन्टु यक्स, यक्स का मान अभी अभी यह मुझे मिला है, यह मैंने नया नया पाया है, टू आई, और वाई, वाई मतलब भी, भी मतलब इलाइस्ट वाले चाच्चा ना, अरे यह भी तो सूत्र तुम पढ़े हो, देखो कुछ ऐसे गदाहा हैं, उनकी यह जनाई समझ में होता है, देखो या, यह वो चली गई, इनका अभाईने जायग रहा है, लिया, यह सूत्र पढ़े हो कि नहीं, यह सूत्र पढ़े हो ना, पढ़े हो ना, तो भाईया हो, यह हो जाएगा वाई की जेगा पर वाई, तो फाइनल में क्या होगा, अभी देखो फाइनल हुआ ही नहीं तो होगा का, एक मिनट रुख जाएगा, और फिर क्या है, वाई का स्कॉयर है ना, क्योंकि सूत्र में लांच्ट में बी का स्कॉयर होता है, तो उसकी जगह पे तो कुछ रखोगे, वाई की जगह पे वाई और माइनस वाई का स्कौायर परे भीजा हुआ है ये बोर्ड सुकता ही नहीं है पंका भी नहीं चल रहा है तका सुकेगा नमी भी ये बारिस हो रही परे आगरा आज डूब रहा है डूब रहा है डूबते को कोई सहारा नहीं दे रहा है यह अंसर हो जाएगा या फिर यह हो जाएगा या फिर यह हो जाएगा दोनों में से कोई भी एक हो सकता चाहिए यह हो जाए चाहिए हो जाए भाई सुरेस भिलवाडा एकी बात को बार बार कमेंट ना करिये समझ में आ रहा ना तुरेश भी लवाड़ा बेटा तुम कभी कलास में आये नहीं और तुम्हें ये कैसे हैसास हो रहा है इनको पर्मनेंट के लिए ओल्ड कर दो ये चले जाए लाइफ टाइम के लिए उसे तुम आने कर दिया है अधियार स्टडी एडिटर आपको कुछ काम आपको आपको कुछ आम नहीं करना आज यहीं करना है का मज़े ले रहा के इस्क्रीन साट ले लो उत्तर हो गया जल्दी करो सभी स्क्रीन साट ले लो तुरंथ देर ना करो पांच घंटे ना लगाओ अरी सेसन को लाइक करो तुरंद करो एक एक बच्चा करेगा लाइक जल्दी करो लाइट भी गई है वैसे भी आत्मा जबाब दे रही है गर्मी बहुत तेज लग रही बयानक जल्दी करो सभी बच्चे प्रठा फट कलास को लाइक करो बहुत जल्दी करो लाइक करो तुरंद तुरंद लाइक करो जल्दी करो प्रठा फट करो जल्दी जल्दी सोने का नहीं देखो जो सो रहे न उनको गिररा गिररा के आया भी जाके यहां पर लास चल रहा है कुछ नालाइक गभारा अथ्ण प्रताप मितर कहले है को बच्चा सब से लाइक, करो तरेद्들 ना करो ऌफिल तक टाइम बेस्ट ना करो तामजा भी बेस्ट ना करो बच्चा तो फिर प्रोजाया गड़़ जलो इसको मैं मिटाया इसको मैं मिटाया ओके जलो कि अग्याइज तो आपके कुश्चन नंबर थाड के जो है तो पार्ट हो गए तीसरे पार्ट पे हम आगे बढ़ते हैं तीसरा पार्ट देखो ध्यान से समझो तीसरा पार्ट कह रहां बचवा बहुत ही आसान है यह भीज गया मारकर इसलिए इसकी क्या बोलू मैं इसको नो कि इसका भीगा हुआ है चल नहीं रहा है इसकी आत्मा जवाब दे रही चलने से पंका चलेगा ही नहीं चलेगा का नहीं चलेगा पंका पंकी लाइट चली गई देखो समझो तीसरा पार्ट क्या है अब मुझे यह बताओ यक्स का स्क्वाइर यह ऐसे है इसको कर लोगे की नहीं आप लोग कर लोगे आगे कुछ करवाया जाए कि इसी में हम चलते रहें हरी केस बच्चा अभी तुम्हें मुसीबत आ गई अभी तक सही था सब कर लोगे ना भया इसको कर लेना नहीं मैं बताई देता हूं कुछ लोग मर रहे हैं यहां पर चलो ठीक है क्रिस्तिवारी बच्चा पढ़ लो नहीं पढ़ना है तो निकल लो यहां से है तुमारे जैसे लोगों की यहां जरूरत थोड़ा कम है पढ़ना है तो पढ़ लो यह वाई का स्कॉयर सकते हो लेकिन एक चीज़ यहां पर समझ हो तुम बच्चा एक चीज समझो उसे कुछ मतलिक हो चाहे है यह a का स्कॉयर माइनस b का स्कॉयर बन रहा है बोलो बन रहा है कि नहीं बन रहा ना भईया तो देखो अगर मैं सूतर की बात करूं तो यहां पर सूतर दिखो समझो इसे मत लिखो कुछ ना करो तो ऐसे समझो देखो A काई स्क्वाइर माइनस B काई सो A प्लस B और A माइनस B बोलो बन रहा है की नहीं मुझे जल्दी से बताओ सभी बच्चे या से या नो ऐसा बन रहा है ना मुझे बुक खोल लेने दो अब एक्सरसाइज 2.5 है कौन सा है एक्सरसाइज 2.5 कुईस्चन नमबर थर्ड और थर्ड का थर्ड पार्ट है जल्दी से इसको लिखो और इसको हम फर्मूले में रखके फाइनल में इसका उत्तर निकाल के पलट के देते हैं तुमें चलो तो बच्चा देखो अब हम एक ही जगह पर यह जो दिया है इनको ऐसे कर देंगे इनको तुम वन लिख सकते हो नीचे नहीं तो इनको थोड़ा सुन्दर करने के लिए और धंक से करने के लिए ऐसे कर लो यह वाई अपान देखो 10 कर लेंगे इसको जब इसक्वायर करेंगे तो आप सब को पता है कि 10 का इसक्वायर 100 हो जाता है है न हो जाता है न बच्चा तो यह फाइनल में हो जाएगा ए ए की जगा पर यक्स अपान वन और प्लस पी की जगा पर वाई ये पान टेन और यही सेम टू सेम अगले कोश्ठक में हो जाएगा बस आंसर हो गया फाइनल लिख लो हरसित सिंग बच्चा पढ़ाई कर लो अगर तुम वीडियो डाउनलोड करोगे तो ऐसे भी तुम्हें कलास नहीं मिलेगी यह जितने भी वीडियो चाहे पुराने हैं चाहे नहीं है बिटा अगर आंलाइन देखोगे तो सारे कलास मिलेंगे और तुम डाउनलोड करके क्या खाड़ लो गया आंलाइन पढ़ो अच्छे से प्यार से नहीं कलास मिलती है बताओ अगर से अलग से कुछ हेल्प मिल जाएगी तेली रेगुलर टाइम पर आओ बाद में डाउनलोड करके अगर देखोगे तो सारी कलास नहीं मिलेगी यहीं पर सुन लो जितने तुम एगा तो फोर नंबर कुष्टन इस नंबर फॉर अचा सबी बच्चे मुझे यह बताओ कि आप एंसी एार टी मुख लियो जो एंसी एर टी का किताब लियो देखो कोई भी तुम किताब लिये हो, NCRT है या नहीं है ये बच्चा जो इसमें कुष्चन है और जो टाइप है तुमको सिर्फ वो सीखना है तुमारे बुक कोई भी हो अगर तुम वो टाइप और कुष्चन सीख लिये तो तुम सब कर सकते हो सब कर सकते हो चलो कुष्चन चार पर दीरज लिये हैं, पृति लिये हैं, हरीकेस, मीरा, अंकिता, अभिसेख, बादार, हरसीद, अंकुर, सब लिये हैं चलो कुष्चन चार कह रहा है कि उपर युक तो सर्वसमिकाओं का परियोक करके निमनलिकित में इसे परतेक का परसार कीजिए मतलब इनको और चौना बनाना है एकस प्लस टू आई प्लस फोर जड़ वे जू मत करो प्लस फोर जड़ इनका होल इसको है ठीक है बच्चा इनका क्या करना है, हमें मान निकालना है यह को लाइट बहुत बुरा कट रही है लाइट बहुत बुरा कट रही है एक मिनट मैं वो फोन मंगा लेता हूँ यह फोन मंगा लेता हूँ थोड़ा रुक जा एक मिनट भई यह चार्ज नहीं है पीतेन फोन लेके आओ वाला कहा हो दूसरा वाला मॉबाइल लेखिया हूँ यह चार्ज नहीं चलो ठीक है आगे बढ़ते है ठीक है चलो यहां पर समझो फर्मूला इसमें लगाएंगे एक मिनट लगा देने दो भी यह अर्ज नहीं है देखो बच्चा कल मैं तुम्हें जब सर्वसमिका लिखवाया था तो कुछ बच्चे नहीं लिख रहे उनको लग रहा था कि फर्जी यह लिवा रहा है इसका कौनो मतलब नहीं है तो कल मैं लिखवाया था x plus y plus z मार कर में थ्राही डालेता हूं बहुत हलका चल रहा है इसके आगे तुम बताऊ मुझे क्या है इसका सुत्र जल्दी बताऊ जल्दी बताऊ सभी बच्चा बताऊ बसाइज दिवता चलो चल्दी बताओ चले आगे बढ़े चलो ठीक है ओके सरबेश एके हमें पावर लगाना आ गया नहीं नहीं अभी पावर लगाना नहीं आया पावर लगाने के लिए पववा लगाना पड़ता है विर जेश कुमारे दुबंसी आ गया हो चलो अच्छी बात है और बताओ हाल चाल ठीक है घर गरहिन पे है कहीं गया तो नहीं न चलो तो बच्चा ये इतना हो गया इसके आगे जगा तो दिख रही न तुमें ये होगा 2AB यानि 2XY प्लस 2YZ और प्लस 2ZX एक बार फिर से सुन लो जिनको कम दिख रहा है वो सुन ले कुछ लोग होता है उन्हें कम दिखता है कुछ लोग होता है कम सुना ही पड़ता है तो बच्चा सुन लो ये X का स्क्वाइर है प्लस ये Y का स्क्वाइर है और ये Z का स्क्वाइर है और यह 2xy, 2yz, देखो चाचा यह z है ने इसको दो समझ लो, अरे जेड भाट जेबरा, जेबरा मतलब चिठीदार गदा, हम लोग यहीं पढ़े थे, यह 2zx, ठीक है, चलो, अब इनके सारे मान हम इसी में लाला के पटक देंगे और उत्तरा जाएगा, तो यक्स की जगहां प जगहां पर देखो 2y, यहां से मिलाओ, y की जगहां पर 2y है, यह 2y का square, z का square, देखो बेटा, यहां से z, z की जगहां पर 4z है, यह 4z का square, प्लस 2xy, x का मान क्या है, देखो कुछ अच्छा लोग confuse हैं तो वो लिख ले, x का मान एक्स है बेटा, y का मान 2y है, z का मान 4z है, यहां से compare कर लो, ठीक है, बच्चा यह तुम क्या पी-पी लिख रहा है इतना देर से, हां, चलो, x का मान रख दो भईया, x है, y का मान रख दो बच्चा, y का मान 2y है, प्लस, अब आगे बढ़ते चलो, मैंने इसमें 2x y में मान रख दिया, अब हमें रखना है 2y z में मान, तो 2 और y, y का मान 2y है, z, z का मान क्या है बच्चा, 4z है, उदर साइड में मुझे लग रहा है, कट रहा है न, थोड़ा मुझे इसी में हर्जेस्ट करना पड़ेगा, साकेते में संदियान रुख जा, यह 4z, बस, अभी पूरा नहीं हुआ, ध्यान देना, मैंने यक्स स्क्वाइर का रखा, इसका रखा, इसका रखा, और इसका रखा, इसका भी रखा, लेकिन यह चच्चाब है वह इसे बचा हैं, इनका नहीं रखा हूं, तो इनका मान नीचे रख दूँगा, 2z, जड कमान बेटा 4z है, और यक्स, यक्स की जगह पे यक्स है, बस इतना ही था, यह को थोड़ा दिमाग इसमें एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, क्योंकि यह कुश्चन इतना आसान नहीं है, और परिक्षा में अक्सर आपके नाइंथ में हो, तो पूछा जाता है, त देखी जाती है, कि महीं से चरावे लायक किया है, कि कुछ और करे लायक, तरबेस बच्चा पढ़ लो, पढ़ लो नहीं, खुसी अभी जो ढूण रहे हो ना, यह खुसी बाद में ढूण नहीं मिलेगी, और समझ रहे हो ना, पढ़ लो इसलिए, अच्छा रहेगा पढ़ पढ़ लो, जड़ो, अब क्या करना है समझो, अब इसको मैं थोड़ा और इधर खींचूँगा, क्योंकि मुझे वहां उधर साइड में जगा नहीं है, तो मैं इसको कोशिस करूँगा, यहां से लिखूँगा यक्स का स्कॉयर तो बच्चा यक्स का स्कॉयर का स्कॉयर करोगे तो ये यक्स का स्कॉयर ही रहेगा ये दो वाई का स्कॉयर करोगे बिटा तो ये हो जाएगा तुम्हारा चार वाई का स्कॉयर चार जड़ का स्कॉर तुम करोगे ति हो जाएगा 16 जड़ का स्कॉर और प्लस कितने में किसी को कोई समस्य है तो बता दो अब बच्चा देखो इनका गुड़ा करोगे तो दो दुना ये हो जाएगा चार तो ये चार यक्स वाई और प्लस समझते चलो एक-एक पॉइंट दिमाग में घुसाते चलो एक-एक यहां तक हो गया ऐहां तक अब यह दादा बचाए दू दुना चार और चार चौक सोला यह जाएगा सोला वाई जेड समझते चलो एक-एक मुझे लग रहा है कुछ ज़ादा चमक हो गई कि इसमें दूसरा कौन ago हो मैथड नहीं न कि इसमें कोई माय कोई दूसरा मैथड नहीं है कोई 90 कोई निकेशन यूं का प्रिक्षा यूँ ठीक हैक इसमें कोई साैटकट नहीं है जो तुम कर लो ना जो चलो चमक थोड़ा कम करने गया था मैं तो यह 16 हो गया नीच्छे वाले में आजाओ दो चोक आठ आठ जेड़ेक्स यह बेटा फाइनल में तुम्हारा अंसर हो गया इसको मैं उधर से इसलिए बंद कर दिया कि उसमें न मिल जाए उपर वाले में यह अंसर हो गया 34 सिंग्रोल कीता बंजारे हर्स भईया कलास को सभी जल्दी से लाइक कर दो बाबू और जितने भी साथी चैनल नहीं सब्सक्राइब करें वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि वो रोज कलाफ ले पाएं हर दिन बिल्कुल फ्री कलास होती अगर तुम्हें बुरा लगे गा चोट लगे की कि नहीं नहीं ऐसा नहीं सही है डिस्क्राइब ना करो तो हम ना करेंगे हम चलो आगे बढ़ें हम स्क्रीन साथ ले लो बहले फोट हुआ तक ही चलो कम से कम हमारी आगे चले चलो एक मिनट आदा मिनट रुक जा चलो जल्दी से लाइक करो भाई ऐसे मज़ा नहीं आरी देखो यार तुम लोग मेरी बात नहीं सुनते हो ना तो मुझे बहुत तैज़ गुस्ता लगती क्योंकि तुम लोग ना हमारे बहुत बढ़े खिलाड़ी हों मदलब तुमहीं लोग के लिए मैंने सारी कलास फ्री कर दिया यूटूब पर बागी देखो 9 का छोड़ दो बाकी 10 का एक कलास जिसके अलामा देखो बेसिक मैद था सीटेट था सूपर्टेट था जो भी था डीलेड वेलेड कहां पढ़ाते हैं तब एपलीकेशन में चलने लगी पेमिंट के बाद फिरी का कुछ नहीं तिर्फ नाइन टेंथ का है क्योंकि नाइन टेंथ के बच्चें हमारी बात मा का आप एपलीकेशन में पढ़ो परएबेसिक के साथ कोई ना जाने तुम्हें हां चलो है तो ठीक है अगला कोईश्चन उतारने दो भाईया देखने दो कहां गया एक क्यमें इतना दिमाग का दहीं बन गया कि इसकेंड पार्ट देखो इसका होल इसको है देखो यहां ध्यान देना यह जैसे बन जाता है जैड फार जेब्रा जेब्रा मतलब कित्थितार गदा हुआ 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 है समझ रहो ना चलो अब देखो यह हो गया अब बच्चा इसी मिला लाकि मान रखना है राजा चलो यह सुत्र होता है ना X प्लस Y प्लस Z का whole square यह क्या होता है X का square प्लस Y का square प्लस Z का squareuje 2XY 2YZ और प्लस 2ZX जिखो मैं मुझ से बोल रहा हूं ध्यान से सुनो यह 2 है यह Z है इसको मुझे बार बार Z बताना पड़ता है अरे सासुरा सीधा सीधा बनजा ना चलो Mr. Yes दूबे ठीक है यस बहुत अच्छे आपी कि जैसे बच्चे तो मैं ढून रहा था जैसे मैंने पहला बताया वैसे मान रखके कौन कौन कर लेगा मुझे जल्दी बताओ जैसे मैं पहला बताया था वैसे मान रखके क्या आप कर लोगे इसे जल्दी बोलो यस कर लोगे वही कर लो ना यार क्यूं मुझे परिसान करते हो कर लो सभी है पिर कलास बंद करा जाए बहुत लेट हो रहा है ना सभी बच्चे एक चीज़ सुनो यहां पर अगर आप डेली फ्री कलास पढ़ना चाहते हो और नोट्स पाना चाहते हो साइंस वगारा का पीडिया भी मिलता है तो पीवीर स्टडी का टेली गराम चैनल जर कर लोगे ह memb liya जाएगा जितनी आग तक चलिया आज लिंव में के पार तेस नंबर ख़्यांसफें इसके पहले की बाईश कला से वो सारी कलास इस तेली गराम चैनल पर वेज होता है यजी यह यूट्यूप पे हमारा चैनल है उस तरह से टेलीगराम ऑन आप चे नेल होता ह क्योंकि WhatsApp का गुरूप कोई WhatsApp पे सर्च करके नहीं पा सकता है लेकिन टेली गराम चैनल कोई भी पूरे बिस्सों में कहीं से भी टेली गराम पे सर्च करके पा सकता है टेली गराम में लाखो लोग नहीं मिलियन लोग जोड़े जा सकते हैं लेकिन WhatsApp Group में मात्र 256 महाब WhatsApp Group में कितने मात्र 256 तो बेटा टेलीग्राम चैनल जॉइन कर लो अगर तुम्हें नहीं पता कि टेलीग्राम क्या है टेलीग्राम चैनल कैसे जॉइन करते हैं इसका क्या फायदा है तो तुम YouTube पे सर्च करो PVR Study टेलीग्राम यूटूब पर लेकिन दोनों वर्ड बोलना या लिखना PVR Study टेलीग्राम या टेलीग्राम पीवियर स्टडी तुम्हें उपर से एक वीडियो मिल जाएगा सबसे उपर जो उसमें लिखा होगा टेलीग्राम कैसे जॉइन करें हमारी वाटसप पर मैसेज कर देना दो से तीन दिन के अंदर हम आपको रिप्लाई करेंगे क्योंकि हजारों बच्चों के मैसेज आते हैं थोड़ा टाइम लगता बावू तो दो से तीन दिन के अंदर रिप्लाई मिल जाएगा फिर भी नहीं मिलता है तुम्हें कोई और भी कर जी भाई बहुत बड़ा काम करते हैं कि अधिया ठीक है फिर मैं बंद करूं कलास को आप लोगों की इजाजा थे तो बंद करा जाए अच्छा आप लोग कहां कहां से जुड़े हो बताओगे क्या जैसे आपकी कलास प्रियागराज उत्तर परदेश से होती है वैसे आप के जल्दी बताओ जो कमेंट करेंगे ना शिर्फ एक बार करना करना जामें डीताूं कमेंट बार बार नहीं कर पाऊगे जल्दी जल्दी ठोड़ा रुचके कर पाऊगी जल्दी बताओ कौन-कौन कहां से जुड़ा है जिंगरावली मध्य परदेश से दिलीब भाई जुड़े हैं और एक दिलीब कुमार है वो यूपी और एया से हैं यसके आजये गेम यूपी गोरखपूर से जुड़े हुए है अंकित कुमार अयोध्या उत्तर परदेश से है अस्वनी कुस्वाहा यूपी गाजीपूर प्रेमचंद कोटा से हैं रूबी मर चुकी है बईयाई निसांद कुमार धनबाद जारकंड से हैं मैं ऐसा काय बोला क्योंकि ऐसा कुछ लिखाता हो और अन्तिमा विसकर्मा यूपी जौनपूर से अभिसेव कुमार भाई विह अंकित सिंग यूपी महराज गन से हैं लिजेंड गौड गेमिंग कानपूर उत्रपरदेश से हैं पुस्पेंद सिंग अभी हा लिख रहे हैं तीन मिनट बाद तुम दुबारा हौ कर पाओगे तीन मिनट में एक कमेंट कर पाओगे इफलिए फाल तु कोई मार कमेंट मत क करना तीन मिनट में एक के ठीकर पाओगे और कोई एनिवन मीरा बर्मा बारा बंक यूपी से हैं जगदीश पाल परताफ गड़ उत्तर परदेश से हैं विपिन जी यूपी के गोंड़ा से हैं अनुराग फटेपूर यूपी से हैं रजस्थान के सीकर जिले से करन मीना है पुसी सिंग और अंगा बाद जिले से हैं भिहार से आरपी चौधरी बस्ती यूपी से हैं जो कमेंट नहीं कर पा रहे हैं तीन मिनट रुकेंगे एक बार कमेंट कर दी हैं तो तीन मिनट बार फिर कर पाएंगे ठीक है उनके स्क्रीन पर टाइम दिखाएगा कितना पच्छा दीपक देखो तुम बनाया हो तो अपने लेबल पे लोगों को जोड़ो सेर कर दिया करो कलास को हम वैसे ही बहुत से ग्रूप में जुड़े हैं हमारे वाटसअप वाले हमें खुदी फोन करके गरी आते हैं कि इतना लोग को मत जोड़ो वाटसप में तो मैं नह कि नाम ही नहीं है मेरा नाम है राजकुमार र-a-j-k-u-m-a-r अब पता नहीं सपनों के राजकुमार क्यों ऐसे हैं तो लोग मजद भी लेते हो बहुत ना हां रोशन ठीक अब यहार से आप भी बंद पर्देश के रिवा से परंजलती बारी है ठीक है फिर चलते हैं आप लोगों का थोड़ा थोड़ा जो जो जुनून है ठंडा पड़ रहा है तो ज्यादा कमेंट फालतू के आ रहे हैं तो मैं बंद करता हूं टाइम ओबर हो ग सबी बच्चे कलास को लाइक करके जाना बाबू और दोस्तों को सेयर जरूर करना